ते जस्वी यादों के आने की उमीद थी लेकिन वो नहीं पहुचे इसको लेकर राबड़ी देवी ने पहले तो बेतु का बयान दे दिया और फिर अपनी बात को जैसे तैसे करके संभाला ये वीडियो उसी का सबूत है ते जस्वी यादों के विधान मंडल सतर में नहीं आने को लेकर जब उनकी मा और बेहार विधान परिशत में नीता प्रतिपक्ष राबड़ी देवी से पूछा गया तो वो भड़क गई मीडिया के सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि तेजस्वी आपके घर में है बाद में जल्दी ही उन्होंने अपनी बात को संभाल लिया और फिर कहा कि तेजस्वी बैठे नहीं है वो अपना काम कर रहे हैं वो जल्द सामने आएंगे आपको बता दे कि विधान सभा में नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव के विधान मंडल सत्र में उपस्तित रहने की उमीद थी लेकिन सत्र के पहले दिन ही वो नहीं पहुँचे इससे पहले आरजडी के प्रदेश अध्याक्ष रामचंदर पूर्वे ने दावा किया था कि तेजस्वी सदन में पहले दिन से मौझूद रहेंगे माना जा रहा था कि बिहार की राजनीती से गायब तेजस्वी यादव करिब महीने बरबाद प्रकट हो सकते हैं लेकिन राबडी देवी के अंदाज से लगता है कि मामला जितना दिख रहा है उससे कहीं ज़्यादा का है ऐसे में जब सरकार कुछ बोलने को राजी नहीं है विपक्ष के नेता गायब है राजी चमकी के प्रकोप से परिशान है वहीं नेता के गायब रहने के सवाल पर सफाई की जगा राबडी देवी भड़क जाएं तो भाई क्या कहना राबडी देवी का ये वीडियो वाईरल है और सोशल मीडिया पर लोग इस वीडियो पर खूब कमेंट कर रहे हैं ऐसे में बिहार के विपक्ष के हाल को देखकर बिहार की जनता के लिए क्या उमीद रखी जाए ये तो अपने आप में एक सवाल है रोहित कुमार सेंग पटना बिहार तर झाल